तेरी चाओ बन जावा तेरी कुसियों की खातिर मैं सारी जग से लड़ जावा आज के जमाने में लोगों के पास तनाव ही तनाव है रात तो अच्छे से गुजरती है लेकिन सुबह उड़ते ही लोगों को अपने अपने कामों को लेकर टेंशन जुरू हो जाती है जो हमारे फेमिली का हिस्सा है मेरे बतलबहे हमारी चैनल की फेमिली का हिस्सा है उने अपने तनाव से काफी हद तक रहाते पर हम बार बार उने हसाने जो चले आते हैं आप सभी की डिमांड पर आज फीर से हम लेकर आए हैं आपको मसा आसा है गर पेट में धर्द करा देने वाली कुछ एसी वीडियो लेकर जो आपने पहले कभी नहीं दीखी होगी तो चलिए फिर हमारे साथ मोज मस्ती के साथ हैसी के इस मज़ेदार सफर पर जब से ये शोट वीडियो का ट्रेन चल रहा है न हर कोई अपने आपको एक्षन का सरदार समझने लगा है अब इन भेलपूरी वाले भाईसाब कोई ले लीजी भाईसाब भेलपूरी बना रहे हैं लेकिन वहाँ भी अपने स्वेक का तड़का लगाई बिना रहे नहीं पा रहे हैं अब वह बात लगे कि जब जब स्वेक की दुनिया में इन जैसे दुरंदर कदम रखता है तब तब इस दुनिया का नाम ही कराब होता है जैसे कि यहां हुआ अब गुदी देख लीजिए वाब भई वाब नाचू कैसे आंगन टेड़ा जब सीधे से बेलपूरी खिला ही जा सकती है तो क्या जरूरत है कच्चा बदाम बनने की हो गया ना पोपड अब दात नकलिये तो क्या हुआ जवानी जर्श तसली है दरसल यहां बैठे यह ताओ किसी को बड़े जहां से ताड़ रहे हैं अगर आपका सवाल यह है कि ताओ की नजर किस पर ऐसे अड़की है कि भटकने का नाम ही नहीं ले रही है तो यह जानने के लिए पहले वीडियो को लाइक कीजिए कर लिया अब देखिए दाओ की नजर कहां टक्टकी लगाए बस गूरे जा रही है गूरे जा रही है और उचलते हरमानों को मन में दबाए जा रही है दबाई जा रही है बैस तभी किस लाई में आगे हैं ये बातें बताई नी जाती नजर लग जाती है अब जब प्लेगरा वाप को बदाएगी कि आज कभी मम्मी अभी बड़ी शेतार लो गई है ये बेरा मेस्टर रेस पहन कर पुझको आई नहीं हाड रही है तभी मम्मी कुछ एसा करती है कि दीदी की वाओ वाली अदा है को इमावाले लिक्षन में करनो अड़ोगे है जरा लेगी है आपकी मम्मी भी आपके साथ प्रेथी बस्ते करती है ये दांस तो आसी होता रहे है आप अस्ते रहा करो मुझे ठेका देदा आपको साने का फोलो कर लो सब्सक्राइब बिटन को उखाड फेको मिलते हैं नहीं वीडियो में